प्रिय विद्यार्थियों, मैं भागीरथ शर्मा आप सभी का नवांकुर डिजी लेसन में स्वागत करता हूँ। आज हम Hindi सामान्य कक्षा दस इसका दूसरा अध्याय संस्कृति का स्वरूप इस पाठ का सारांश समझेंगे। तो सबसे पहले इसके लेखक के बारे में हम पढ़ेंगे। इस पाठ के लेखक हैं डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल। तो सबसे पहले इनका जीवन परिचय पढ़ते हैं। Hindi के गद्य लेखकों में डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल का महत्वपूर्ण स्थान है। आपका जन्म सन 1904 ईस्वी में हुआ था। आपने अपनी आरंभिक शिक्षा समाप्त करके उच्च शिक्षा के लिए लखनऊ विश्वविद्यालय में प्रवेश लिया। वहाँ से आपने एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की। इसके बाद वहाँ से पीएचडी और डीलिट की उपाधियाँ हासिल की। इसके बाद आपने सरकारी नौकरी की। इसके लिए आपने सेंट्रल एशियन एक्टिविटीज़ म्यूजियम के अधीक्षक और भारतीय पुरातत्व विभाग के अध्यक्ष पद पर कई वर्षों तक सफलतापूर्वक कार्य भी किया। इसके बाद आपकी नियुक्ति काशी हिंदू विश्वविद्यालय की भारतीय महाविद्यालय में प्रोफेसर पद पर हुई। इन्होंने Hindi में अनेक रचनाएँ लिखी हैं। डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल द्वारा लिखित और संपादित कुछ पुस्तकें हैं। उर्ज्योति, कला और संस्कृति, कल्पवृक्ष, कादम्बरी, मलिक मोहम्मद जायसी, पद्मावत, पाणिनि कालीन भारतवर्ष, पृथ्वीपुत्र, पोद्दार, अभिनंदन ग्रंथ आदि। तो ये इनकी कुछ रचनाएँ हैं। अब हम इस पाठ का सारांश समझते हैं। तो ये हमारा पाठ है संस्कृति का स्वरूप। यह डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल द्वारा लिखित निबंध है। यह एक ज्ञानवर्धक और भाववर्धक निबंध है। इसमें संस्कृति शब्द के स्वरूप का अर्थ और उसके महत्व को निबंधकार ने कई प्रकार से समझाने और स्पष्ट करने का प्रयास किया है। लेखक ने कहा है कि संस्कृति की प्रवृत्ति महाफल देने वाली होती। सांस्कृतिक सांस्कृतिक कार्य के लिए छोटे से बीज से बहुत फल बहुत फल देने वाला बड़ा वृक्ष बन जाता है। तो जो संस्कृति है वह मनुष्य के लिए बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि बिना संस्कृति के मनुष्य, बिना सभ्यता और संस्कृति के मनुष्य एक पशु के समान ही होता है। वह एक पशु से अधिक कुछ भी नहीं है। अगर यदि इंसान से उसकी सभ्यता और उसकी संस्कृति छीन ली जाए तो वह बिना सींग और पूंछ का पशु ही रहता है। तो इसलिए संस्कृति प्रत्येक व्यक्ति के लिए अत्यंत ही आवश्यक है और इसी से जीवन की उन्नति होती है और जीवन का संपूर्ण आनंद भी प्राप्त होता है।
मानव जीवन केवल अर्थ अर्थ से नहीं चलता। अर्थ मतलब पैसा। मानव जीवन केवल पैसे से ही चलने वाला नहीं है। हालाँकि पैसा भी आवश्यक है, पैसा भी ज़रूरी है, लेकिन केवल और केवल पैसा ही होने से मानव जीवन सुखी नहीं रह सकता। उसके लिए संस्कृति होना भी बहुत आवश्यक है, सभ्यता समाज का होना भी बहुत आवश्यक है। और एक सभ्य समाज में ही व्यक्ति सभी प्रकार के आनंद और सुख का, सुख को प्राप्त कर सकता है। इसलिए हमें अपने जीवन के आर्थिक पक्ष को भी मजबूत रखना है और सांस्कृतिक पक्ष को भी मजबूत रखना है। हमें पैसा भी कमाना है और अपनी संस्कृति को भी सुरक्षित रखना है और उसके अनुसार भी अपने जीवन को चलाना है। अगर हम सिर्फ पैसे पर ही ध्यान देंगे, केवल अर्थ पर ध्यान देंगे और अपनी संस्कृति को भूल जाएंगे तो फिर हमारा जीवन पूर्ण रूप से आनंददायक नहीं बन सकता। हम केवल पैसे के गुलाम बनकर ही रह जाएंगे। इसलिए हमें पैसा और संस्कृति, इन दोनों के महत्व को स्वीकार करते हुए दोनों में बैलेंस बनाकर चलने की ज़रूरत है। दोनों को ही हमें संभालना होगा। और जो देश उन्नत होते हैं, विकसित होते हैं, वो इन दोनों को ही एक साथ लेकर चलते हैं। संस्कृति मनुष्य के भूत, वर्तमान और भावी जीवन को, भावी जीवन का सर्वांगपूर्ण प्रकार है। हमारे जीवन का ढंग हमारी संस्कृति ही है। संस्कृति हवा में नहीं रहती, उसका मूर्तिमान रूप होता है। वह जीवन के विभिन्न रूपों में हमारे साथ रहती है। हमारे जीवन में, हमारे मानव जीवन में जो भी हम कार्य करते हैं, धार्मिक कार्य हो, सांस्कृतिक कार्य हो, हमारे उत्सव हैं, हमारे त्यौहार हैं, ये सभी हमारी संस्कृति को दर्शाने वाले होते हैं। तो ये सभी हमारी संस्कृति के ही भाग हैं और हमें इन सबको संभालना है और इन्हें संभालते हुए और आगे भी बढ़ना है। अब देखिए, संसार में अनेक प्रकार के मनुष्य होते हैं। उन मनुष्यों की अपनी अपनी संस्कृति होती है, उनका अपना अपना दर्शन होता है, उनका अपना अपना साहित्य होता है। और यह विविधता, यह बहुत आवश्यक है। विविधता इससे जीवन बहुत ही आनंद आनंदप्रद बन जाता है। यदि किसी बाग में एक ही प्रकार के फूल हैं तो वह बाग उतना अच्छा नहीं लगेगा, जबकि अगर उसमें विभिन्न प्रकार के अलग अलग रंगों के फूल होंगे तो वह बाग ज़्यादा अच्छा और सुंदर लगेगा। इसी प्रकार यदि एक ही प्रकार की संस्कृति पूरे विश्व में होगी तो उतना अच्छा नहीं रहेगा जितना कि अभी वर्तमान में जो है कि अलग अलग संस्कृतियाँ अलग अलग विश्व में हैं। तो ये पूरा ये विश्व आपका बहुत ही सुंदर बन गया है।
अब अब जब विश्व में इतनी सारी संस्कृति हैं तो हमें सभी संस्कृतियों का सम्मान करना है, लेकिन पहले हमें अपनी संस्कृतियों की, अपनी संस्कृति के बारे में जानना है और उसका सम्मान करना है। जब हम अपनी संस्कृति का सम्मान सही से कर पाएंगे, उसका पालन सही से कर पाएंगे, तभी हम विश्व की दूसरी संस्कृतियों का भी सम्मान कर सकेंगे। जैसे विश्व में अनेक व्यक्ति हैं, अनेक न अनेक महिला और पुरुष हैं, लेकिन हम सिर्फ उन्हीं हम सिर्फ उन्हीं लोगों का व्यवहार ग्रहण करते हैं जिनके साथ हम रहते हैं। अर्थात हम अपने माता पिता के साथ रहते हैं, उन्होंने हमें जन्म दिया है, तो हम सिर्फ उन्हीं के व्यवहार को अपने जीवन में उतारने का प्रयास करते हैं, हम उन्हीं के व्यवहार से प्रभावित होते हैं। तो इसी प्रकार हमें विश्व की सभी संस्कृतियों का सम्मान करना है, लेकिन हमें सबसे पहले अपनी संस्कृति का सम्मान करना है और उसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास करना है। इसका अर्थ ये यह बिल्कुल नहीं है कि हम केवल अपनी ही संस्कृति को अपने जीवन में उतारें और दूसरे लोगों की संस्कृति को बिल्कुल भी नहीं, बल्कि यह है कि पहले हमें अपनी संस्कृति को जीवन में उतारना चाहिए चाहिए उसके बाद फिर हमें दूसरी संस्कृतियों के बारे में भी जानकारी लेना चाहिए। जैसे एक कहावत इस पाठ में लिखी गई है, घर खीर तो बाहर खीर और घर में एकादशी तो बाहर भी सब सूना। मतलब कि यदि हम अपनी संस्कृति को समझ लेंगे तो दूसरों की संस्कृतियों को भी समझ पाएंगे, और यदि अपनी संस्कृति को नहीं समझ पाएंगे तो दूसरों की संस्कृतियों को भी हम बिल्कुल नहीं समझ सकते। ठीक है, तो आगे देखिए, भारत जैसे देश में जो कि अभी अभी स्वतंत्र हुआ है, अभी हमारे देश को स्वतंत्र हुए बहुत ज़्यादा समय नहीं हुआ, अभी हमें हमारे राष्ट्र संवर्धन का कार्य बहुत ही बुद्धिमानी और साहस के साथ करना है। और ये जो यह कार्य तभी होगा जब हम अपनी संस्कृति के साथ साथ आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे और हम आधुनिक विचारों को भी अपने जीवन में उतारने का प्रयास करेंगे। यदि हम आधुनिक विचारों को जीवन में नहीं उतारेंगे तो हमारा जीवन जड़ हो जाएगा। इसलिए हमें आगे भी बढ़ना है, अपनी संस्कृति को भी साथ लेके चलना है और आगे भी बढ़ना है। अब बात आती है कि हमारी संस्कृति में, जैसा कि सभी संस्कृतियों में होता है कि कुछ बातें ऐसी होती हैं जो कि जड़ हो जाती हैं, मतलब वो किसी काम की नहीं रह जाती समय के साथ। तो हमें उन बातों को छोड़कर आगे बढ़ने का प्रयास हमें करना होगा। यदि हम एक ही बात पर अड़े रहेंगे, केवल पुरानी बातों को ही हम अगर हम पुरानी बातों पर ही अड़े रहेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ सकते। इसलिए चरैवेति चरैवेति की धुन जब तक राष्ट्र के रथ चक्रों में गूंजती रहेगी, तब तक ही राष्ट्र प्रगति करता रहेगा। इसका अर्थ है कि मतलब जब तक चलते रहो चलते रहो की धुन हमारे राष्ट्र के रथ चक्रों में गूंजेगी, मतलब हमारे राष्ट्र जब तक चलता रहेगा, जब तक यहाँ यहाँ के इंसान चलते रहेंगे, अपना कर्म करते रहेंगे, तब तक ही वह राष्ट्र हमारा प्रगति कर पाएगा। अब यहाँ बात आती है कि हम प्राचीन संस्कृति को माने या आधुनिक विचारों को माने, तो हमें दोनों को ही मानना है। हमें प्राचीन संस्कृतियों में भी जो बातें प्राचीन संस्कृतियों में अच्छी हैं उन्हें भी हमें मानना है, और आने वाली मतलब जो आधुनिक हमारी विचारधारा है उसको भी हमें मानना है, उसमें भी जो बात अच्छी है उसे भी हम मानकर चलेंगे। दोनों को मिलाकर ही हम हमारे देश का विकास कर सकते हैं। कहा जाता है जहाँ पूर्व और नूतन का जहाँ मेल होता है वहीं उच्च संस्कृति की उपजाऊ भूमि होती है। मतलब जहाँ प्राचीन विचारधारा और आधुनिक विचारधारा मिल जाती है वहीं उच्च संस्कृति का जन्म होता है, है ना। इसलिए हमें दोनों ही विचारों को एक साथ लेकर चलना होगा। हम किसी भी विचार को सिर्फ इसलिए नहीं अपना सकते कि वह हमारे पूर्वजों द्वारा बताया गया है ना। हमें सबसे पहले उस विचार के बारे में, उस बात के बारे में सोचना होगा कि ये क्या ये हमारे लिए प्रासंगिक है, उपयोगी है। अगर है तो हम उसे अपनाएं, और यदि उपयोगी नहीं है तो फिर उसे छोड़ दें। अगर वह काम मतलब अब महत्व महत्वहीन हो चुका है, कोई भी जो बात है हमारी हमारे प्राचीन संस्कृति में कही गई है और वो अब महत्वहीन हो गई है, तो हमें उसे छोड़ देना चाहिए, है ना। और हमें नई नई विचारधारा को अपना लेना चाहिए। और ऐसा भी नहीं कि जो भी विचारधारा नई है हमें उसे आंखें बंद करके अपना लेना चाहिए। उसके बारे में हमें परख करना होगी, उसकी भी हमें परीक्षा करनी होगी कि क्या वह विचार जो नया है वो हमारे लिए उपयोगी है। अगर उपयोगी है तो हमें उसको अपने जीवन में उतार लेना चाहिए, और यदि उपयोगी नहीं है तो हमें उसे भी अपने जीवन में नहीं उतारना चाहिए। ठीक है, तो हमें प्राचीन और आधुनिक दोनों ही संस्कृतियों का मेल करके ही हमें जीवन में आगे बढ़ना है, तभी हमारा देश आगे बढ़ पाएगा। ठीक है, अब आगे देखिए, मनुष्यों के चरित्र मनुष्यों के कारण स्वयं मनुष्य द्वारा ही निश्चित किए जाते हैं। मतलब जो भी व्यक्ति का चरित्र होता है वह दूसरे व्यक्ति ही बताते हैं कि वह व्यक्ति कैसा है। तो एक एक मनुष्य के द्वारा ही दूसरे मनुष्यों का चरित्र निर्धारित होता है। और हम और यदि हम किसी के विचारों से सहमत नहीं हैं यदि हम किसी के विचारों से सहमत नहीं हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन हमें फिर भी उसके विचारों का भी आदर करना चाहिए। हमें सभी के मतों का आदर करना चाहिए, क्योंकि यहाँ सभी के मत अलग अलग होते हैं, सभी के मत एक जैसे नहीं हो सकते। कोई अलग बात कहता है, कोई अलग बात कहता है, इसलिए हमें सभी के मतों का सम्मान करना चाहिए और किसी भी प्रकार का दुराग्रह नहीं रखना चाहिए, बल्कि हमें दुराग्रह को छोड़कर परीक्षा की कसौटी पर प्रत्येक वस्तु को कसकर देखना चाहिए, है ना, कि कोई वस्तु सही है या नहीं है। कसौटी आप सभी जानते हैं, एक काले रंग का पत्थर होता है जिस पर घिसकर सोने की परख की जाती है। तो हमें किसी भी वस्तु को परीक्षा की कसौटी पर कसना चाहिए, तभी हम उस बात को स्वीकार करें, उस विचार को स्वीकार करें। इस प्रकार हमें नए और पुराने दोनों ही विचारों का हमें क्या करना है, एक साथ मिलाकर हमें अपने देश का विकास करना है और अपना दृष्टिकोण इसी प्रकार से विकसित करना है। नए और पुराने के संग के संघर्ष में इस प्रकार का सुलझा हुआ और साहसपूर्ण दृष्टिकोण रखना आवश्यक है। इससे प्रगति का मार्ग खुला रहता है, अन्यथा भूतकाल कंठ में पड़े पड़े खटखटे की तरह बार बार टकरा कर हमारी गाड़ियों को तोड़ता रहता है। और भारत जैसे देश में तो यह बहुत ज़्यादा आवश्यक है कि हम भूतकाल की जड़ पूजा में कहीं फंसकर उसी को संस्कृति का अंग ना मानने लगें, क्योंकि भारत हमारा बहुत ही परंपरावादी देश है। यहाँ पर बहुत सारी परंपराएँ हैं और बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कि जड़ हैं, फिर भी लोग उसका पालन अभी भी करते हैं। तो इस देश में तो और यह बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाता है कि हम प्राचीन रूढ़ियों से ऊपर उठकर अपने कर्म के, अपने कर्म पर विश्वास करें और अपना कर्म करें, तभी हम आगे बढ़ पाएँगे। जो भी व्यक्ति कर्म करता है वही व्यक्ति आगे बढ़ता है, और जो कर्म नहीं करता, जो प्राचीन प्राचीन अवधारणा को लेकर बैठा रहता है, वह कुछ भी नहीं कर सकता। तो हमें अपना दृष्टिकोण बदलना होगा। हमें भाग्य के सहारे ना बैठकर कर्म के सहारे अपना कार्य करना होगा, तभी हम आगे बढ़ पाएँगे, है ना। और हमें रूढ़ियों, रुचि भेद से जो भिन्न होती रही हैं और होती रहेंगी, मतलब जो भी रूढ़ियाँ हैं उन रूढ़ियों को हमें छोड़ देना है और आधुनिक विचारों को अपनाना है। धर्म का मथा हुआ सार भी यही है कि प्रयत्न पूर्वक अपने आप को ऊंचा बनाना चाहिए। धर्म का सार भी क्या है कि हमें प्रयत्न करके अपने आप को ऊंचा बनाना है और आगे बढ़ना है।
जीवन को उठाने वाले जो नियम हैं, वे जब आत्मा में बसने लगते हैं, तभी धर्म का सच्चा आरंभ मानना चाहिए। साहित्य, कला, दर्शन और धर्म से जो मूल्यवान सामग्री हमें मिल सकती है, उसे नए जीवन के लिए ग्रहण करना चाहिए। यही संस्कृति, यही सांस्कृतिक कार्य की उचित दशा और सच्ची उपयोगिता होती है। तो ये हमारा पाठ था संस्कृति का स्वरूप। तो इस पाठ में हमने पढ़ा कि मनुष्य के लिए संस्कृति बहुत आवश्यक है। हमें संस्कृति और अर्थ इन दोनों का ही, इन दोनों को एक साथ लेकर हमें चलना पड़ेगा, दोनों को ही संभालना पड़ेगा, तभी हमारा मानव जीवन सुखप्रद हो पाएगा। और इस पाठ में ये भी बताया गया कि हमें प्राचीन सभ्यताओं को भी, प्राचीन संस्कृति को, प्राचीन परंपराओं को भी मानना है और आधुनिक विचारों को भी अपनाना है। लेकिन हमें ऐसी प्राचीन परंपराओं को छोड़ देना है जो कि जड़ हो चुकी हैं, जिनमें जो हमारे लिए बिल्कुल उपयोगी नहीं है नहीं है। उन्हें हमें छोड़कर नई नई आधुनिक विचारों को अपनाना है। दोनों का मेल हमें कराना है, प्राचीन और नवीन अवधारणाओं का। इन दोनों के मेल से ही नई संस्कृति का जन्म होता है और हमें परंपराओं के सहारे ना बैठकर अपने कर्म पर विश्वास कर, करके हमें आगे बढ़ना है। और हम जब तक अपना कर्म हम नहीं करेंगे तो आगे नहीं बढ़ सकेंगे। जो व्यक्ति कर्महीन होते हैं वह किसी भी प्रकार के नए कार्य नहीं कर सकते और जो व्यक्ति कर्म करते हैं, कर्मयोगी होते हैं, वह नए नए कार्य करते हैं और आगे बढ़ने का प्रयास भी करते हैं और आगे बढ़ते भी हैं। वही नई नई पद्धतियों को भी जन्म देते हैं। इसलिए हमें अपने जीवन में कर्म का, अपने जीवन में कर्म भी करने चाहिए। तो ये हमारा ये संस्कृति के स्वरूप पाठ के पाठ का ये सारांश था। अगले वीडियो में हम इसके अभ्यास प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।